Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy. South Korea के प्रेसिडेंट ने वो कर दिया जो कि उनको नहीं करना चाहिए था, यानी कि उन्होंने जो है डिक्टेटरशिप बनने की कोशिश करी, अपने आप को डिक्टेटर घोषित करने की कोशिश करी। हालांकि इस प्लान में वो बिल्कुल फेल हो गए, क्योंकि south korea की आवाम, south korea के ओपोजिशन लीडर्स ने साफ तौर पे कहा कि south korea में डेमोक्रेसी बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। अब south korea के प्रेसिडेंट ने अचानक अचानक जो है Emergency डिक्लेयर कर दी, Martial Law तक लगा दिया। आप सभी को पता है Martial Law का मतलब होता है मिलिट्री रूल को स्टेब्लिश करने की पूर्ण रूप से कोशिश की गई। अचानक से जो है south korea में आनन फानन मचा, जिसके बाद लिटरली लोग पार्लियामेंट की जो अपोजिशन लीडर्स थे वो पार्लियामेंट की खिड़कियों से जो है कूद कर अंदर पहुंचे, जिसके बाद उन्होंने एक मोशन पास किया जो कि करंट साउथ कोरियन प्रेसिडेंट के खिलाफ, यानी कि कुल मिला के जो उन्होंने डिक्टेटरशिप की मांग की थी, जो उन्होंने Martial Law इम्पोज किया था, उसको खारिज करते हुए इस बिल को पास किया गया। एंड ओवरऑल कह सकते हो कि south korea के राष्ट्रपति का जो मंसूबा था, यानी कि अपने आप को डिक्टेटर घोषित करना, Martial Law को जारी करना, बस उनका प्लान जो है होते होते रह गया। अब चलिए डिटेल में इस पूरे के बारे में चर्चा कर लेते हैं और देख लेते हैं कि फ़िलहाल south korea की क्या सिचुएशन है, क्या कंडीशन है और भारत के ऊपर इन सभी का क्या इम्पैक्ट हो सकता है। So let's have the video very clear. सबसे पहले ये कुछ तस्वीरें जो कि हाल फिलहाल में साझा हुई, जब लोग जो है मजबूर हो गए सड़कों पर उतरने के लिए, प्रोटेस्ट करने के लिए उनके करंट प्रेसिडेंट के खिलाफ। लोग लोगों का ये कहना था कि south korea में डेमोक्रेसी बेहद ज़्यादा ज़रूरी है और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे अभी डिक्टेटर डिक्टेटरशिप को अनाउंस करना या Martial Law यानी कि मिलिट्री रूल को स्टेब्लिश करना ये बिल्कुल भी सही नहीं है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये हैं south korea के राष्ट्रपति जिनके द्वारा ये हरकत की गई। अब ऐसा नहीं है कि ये पहले राष्ट्रपति हैं जिन्होंने ऐसा कुछ करने की कोशिश करी। south korea के इतिहास के बारे में अगर आप जानेंगे तो इतिहास बड़ा ही डगमगाया हुआ है, यानी कि जो जो भी मेजरली south korea का राष्ट्रपति बना है उन सभी ने एक पॉइंट ऑफ टाइम पे मिलिट्री कू या फिर डिक्टेटर अपने आप को अनाउंस करने की कोशिश करी है बहुत हद तक। इसके पहले अगर आप देखेंगे जो south korea के प्रेसिडेंट हैं वो 25 सालों के लिए आज भी जेलों जेल की सज़ा काट रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने टेन्योर में भारी करप्शन किया था, जिसके चलते उनको ये सज़ा मिली है। बात यह है कि जो पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव है south korea का बेहद ज़्यादा बदनाम है। क्यों? क्योंकि जो प्रेसिडेंट्स अपॉइंट किए गए हैं या तो उनके द्वारा करप्शन किया गया है या उनको या उन्होंने जो है कुल मिला के डेमोक्रेसी को ध्वस्त करने की कोशिश करी। तो काफ़ी हद तक जो है समय दर समय south korea की जो इतिहास है, जो पॉलिटिकल एंगल है, वो अपने आप में एक काफ़ी चैलेंजिंग रहा है। ऐसा कुछ अब इसी इसी बार हमें जो है देखने को मिला। क्या अब south korea में सब कुछ सही हो गया है? दूसरा सवाल ये उठता है। तो मैं बता दूं कि south korea में अभी भी सब कुछ सही नहीं हुआ है, क्योंकि अभी भी जो प्रेसिडेंट हैं वो अपनी पोजीशन पे बरकरार हैं। ये कितना ज़्यादा खतरनाक है कि जो रीसेंट प्रेसिडेंट हैं उन्होंने जो है अपने आप को डिक्टेटर डिक्लेयर करने की कोशिश करी और Emergency कू इम्पोज किया। ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है और माना जा रहा है, और इसीलिए अब इम्पीचमेंट की मांग जो है वो उठाई जा रही है। जो इनकी पार्टी में जो अदर लीडर्स हैं उन्होंने रिज़ाइन के लिए भी कहा है कि भाई हमसे गलती हो गई, हम रिज़ाइन कर देंगे, बट साफ तौर पे लोगों का विश्वास जो है वो खो चुके हैं। ओपोजिशन पार्टीज़ ने साफ तौर पे कहा है, डिमांड की है कि राष्ट्रपति को जल्द से जल्द जो है अपना रेजिग्नेशन, यानी कि रेजिग्नेशन दे देना चाहिए, वरना इम्पीचमेंट प्रोसेस को शुरू किया जा सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं South Korea withdraws the law and what happened next. अब क्या हुआ अगला, ये तो अभी हमने अभी देख लिया। अब हम बात करेंगे आखिरकार इन सभी का इम्पैक्ट भारत पे क्या हो सकता है, भारत के पर्सपेक्टिव से ये news कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अब चर्चाएं वो होंगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सभी डिस्कशन डिस्कशन हो सकता है। दरअसल देखिए जो राष्ट्रपति हैं उन्होंने क्यों मिलिट्री रूल इम्पोज किया, उन्होंने कहा, मतलब उन्होंने जो रीज़न दिया है वो इस ये दिया है कि भाई जो ऑपोजिशन है वो सभी इन्फ्लुएंस हो स, हो गए हैं north korea से, और इसके चलते जो है मुझे डिक्टेटर बनना बहुत ज़रूरी है अगर कंट्री को सुरक्षित रखना है। तो उन्होंने रीज़न ये दिया है, हालांकि ये बिल्कुल भी सच नहीं है। फर्दर अगर देखा जाए तो आ, साफ तौर से देखिए ये है south korea और यहाँ पे ये है north korea. ये इंपॉर्टेंट प्लेसेस आप देख सकते हैं, sea of Japan, yellow sea, then further ये कोरियन स्ट्रेट। इंपॉर्टेंट मैप, देखिए मैप और लोकेशंस बेहद इंपॉर्टेंट हो जाती है जब UPSC को कवर करना होता है। माउंट वोरैक नेशनल पार्क बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बिल्कुल south korea के बीचों बीच है, क्योंकि south korea लाइमलाइट में है तो आपको पता होना चाहिए इसके बारे में। फर्दर एंडोंग लेक के बारे में जान सकते हैं, माउंट एरिक नेशनल पार्क है, then हेलाव्यू नेशनल मरीन पार्क है। फर्दर मेजरली जो ये गोइंग पेनिनसुला है ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है। तो लोकेशन इंपॉर्टेंट है। चलिए इम्पैक्ट की बात करते हैं। सबसे पहला ट्रेड डिस्ट्रप्शन। देखिए south korea जो है वो की ट्रेडिंग पार्टनर है भारत का। अब साफ तौर पे अगर south korea में अनस्टेबिलिटी आएगी तो ट्रेड इम्पैक्ट होगा और वेरियस सेक्टर्स में इम्पैक्ट होगा, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो, ऑटोमोबाइल्स हो, केमिकल हो, तो काफ़ी हद तक ट्रेड इम्पैक्ट होता हुआ नजर आएगा, जिसका सीधे सीधे इकोनॉमिकल इम्पैक्ट भारत पे पड़ता हुआ नजर आने वाला है, यानी कि ये अच्छी खबर नहीं है। दूसरा, इन्वेस्टमेंट फ्लो। south korea एक मेजर इन्वेस्टर है भारत के लिए, अगर स्पेशली बात करें हम मैन्युफैक्चरिंग और टेक्नोलॉजी की दुनिया में। अब सैमसंग सभी ने सुना होगा कंपनी के बारे में, south korea की ही कंपनी है और मेजर स्टेक है भारत में सैमसंग की सैमसंग का। तो आप कह सकते हो कि बहुत हद तक अगर south korea में अनस्टेबिलिटी आती है तो इन्वेस्टमेंट फ्लो जो है, जो कि south korea से भारत की तरफ आता है, वो कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगा और वहाँ पे रिडक्शंस देखने को मिलेंगे, यानी कि जो ग्राफ है वो नीचा नीचे गिरता हुआ नजर आएगा। Then geopolitical impact, regional stability. अब देखिए south korea जो है ये की प्लेयर है किसमें, ईस्ट साउथ ईस्ट एशिया में, और एक Emergency अगर यहाँ पे डिक्लेयर होती है तो वो बहुत हद तक जियोपॉलिटिकल से एंगल से भी सही नहीं होगा। और काफ़ी हद तक हम देखते हैं already South Korea North Korea के बीच में कंटिन्यूस ड्रिफ्ट जारी रहती है, तो बहुत हद तक ये जो है वो मिलिट्री एक्टिविटीज़ को भी बढ़ावा देगा। देन डिप्लोमेटिक रिलेशंस के पर्सपेक्टिव से देखें तो इंडिया की एक रॉबस्ट डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप है south korea के साथ, और काफ़ी हद तक हम humanitarian assistance, humanitarian aid provide करते हैं, सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं डिप्लोमेटिक प्लेटफॉर्म्स पे, तो वो भी काफ़ी हद तक यहाँ पे इम्पैक्ट होते हुए नजर आएंगे अगर Emergency इम्पोज हुई तो। देन ह्यूमैनिटेरियन सिक्योरिटी इम्पैक्ट्स, तो इवैक्यूएशन। अब देखिए यूएसए ने साफ तौर पे अपने नागरिकों को बोला है कि जो कि south korea में है यूएसए सिटीजन्स, उनको बोला है कि भाई आप जो है थोड़े चौकन्ना हो जाइए, हालात सही नहीं है south korea में। अब इसी तरीके से भारत ने भी वार्निंग रेज कर दी है अपने नागरिकों के लिए, तो काफ़ी हद तक सिक्योरिटी के ऊपर एक खतरा ज़रूर ये जारी करता है। साइबर सिक्योरिटी रिस्क भी जो है कुल मिला के इससे बढ़ता हुआ नजर आता है। फिर एनर्जी सप्लाई चेन इम्पैक्ट होते हुए नजर आते हैं, क्योंकि oil and gas South Korea major importer है एनर्जी का, तो अगर south korea में स्टेबिलिटी नहीं होगी तो ऑयल एंड गैस इंपोर्ट में भी जो है दिक्कत होगी, शिपिंग रूट्स में भी प्रॉब्लम होती हुई नजर आएगी, यानी कुल मिला के south korea में इंस्टेबिलिटी भारत को नुकसान पहुंचाएगी। तो चलिए आशा करते हैं south korea में जल्द से जल्द स्टेबिलिटी अटेन हो, यानी कि स्टेबिलिटी आए और इसी तरीके से south korea भारत का मेजर इन्वेस्टिंग पार्टनर बना रहे। So thank you so much, have a nice day, bye bye, take care, good luck and God bless you.